हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं GK Nice YouTube channel. तो दोस्तों 29 अप्रैल के बारे में तो आप सभी जानते हैं। 29 अप्रैल को ऐसा बोला जा रहा है कि एक उल्का पिंड जो पृथ्वी से टकराएगा और भारी तबाही लेकर आएगा। तो उसी के बारे में इस वीडियो में आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हैं उल्का पिंड के बारे में, जो 29 अप्रैल को पृथ्वी से टकराएगा या नहीं टकराएगा। तो इस वीडियो में पूरा अपडेट आपको मिलने वाला है। तो प्लीज़ वीडियो पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर क्लिक करें और साइड में बेल आइकन आएगा, उसको ज़रूर क्लिक करें, तभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच पाएगा। तो अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा ने धरती की तरफ तेज़ी से बढ़ रहे एक विशालकाय उल्का पिंड की खोज की है। बताया जा रहा है कि ये उल्का पिंड माउंट एवरेस्ट से भी कई गुना बड़ा है, जो पृथ्वी से टकराएगा। हालांकि नासा का कहना है कि इस उल्का पिंड से घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यह धरती से कई किलोमीटर की दूरी से गुजर जाएगा। वहीं कुछ वैज्ञानिकों ने इसके धरती से टकराने की भी आशंका जताई है। तो कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि जो ये उल्का पिंड है, जो एवरेस्ट से कई गुना बड़ा है, जो पृथ्वी से लगभग कई किलोमीटर दूरी से गुजर जाएगा। लेकिन यहीं पर कई वैज्ञानिकों का कहना है कि जो पृथ्वी के टकराने की इसकी आशंका है। इकतीस हज़ार नौ सौ उन्नीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ये आ रहा उल्का पिंड, जिसका नाम दिया गया है उन्नीस सौ अट्ठानवे ओ आर टू, यानी उन्नीस सौ अट्ठानवे ओ आर टू इसका नाम दिया गया है। इस उल्का पिंड को सबसे पहले उन्नीस सौ अट्ठानवे में देखा गया था। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये उल्का पिंड देखा गया था, अनुमान है कि यह उल्का पिंड अगले महीने उनतीस अप्रैल को धरती के पास से गुजरेगा। इस बारे में डॉक्टर स्टीवन प्रावदो ने एक बयान में बताया कि उल्का पिंड बावन सात सौ अड़सठ सूरज का एक चक्कर लगाने में तेरह सौ चालीस दिन या तीन पॉइंट सात वर्ष लेता है और एक दिन की दूरी चार दिन में पूरी करता है। खगोलविदों के मुताबिक ऐसे उल्का पिंडों का हर सौ साल में टकराने की जो क्षमताएं होती हैं, संभावनाएं होती हैं, वो पचास हज़ार होती हैं। खगोलविदों के अंतर्राष्ट्रीय समूह के डॉक्टर ब्रूस बेटस ने इस उल्का पिंड को लेकर कहा है, छोटे उल्का पिंड कुछ मीटर की दूरी के होते हैं और वायुमंडल में ही टकराकर जल जाते हैं, इससे कोई बड़ा नुकसान नहीं होता है। इस आकार का अगर कोई उल्का पिंड वायुमंडल में जब टकराएगा तो पूरे शहर को बर्बाद भी कर सकता है, यह सुनामी भी ला सकता है। तो गाइस, इस उल्का पिंड के बारे में कुछ वैज्ञानिकों का मानना है कि ये पृथ्वी से कुछ किलोमीटर की दूरी की बनाए हुए गुजर जाएगा, यानी कुछ किलोमीटर की दूरी से गुजर जाएगा दूरी से। और कुछ वैज्ञानिकों का मानना है यदि यह पृथ्वी से टकराता है तो एक उल्का पिंड पूरे शहर को बर्बाद कर सकता है, सुनामी ला सकता है। तो क्या उनतीस अप्रैल को ये सब होगा, तो आने वाला समय ही बताएगा। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.